Hello friends, myself Dr Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon, director JaipurDoorbeen Hospital and Nux Rhinoplasty Centre. दोस्तों, आज हम बात करते हैं एक ब्यूटी से रिलेटेड बिना निशान कान का इलाज, कान की बीमारी, कान के ऑपरेशन जो है उसकी बीमारी का इलाज। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलो दोस्तों, बात करते हैं बिना निशान कान के पर्दे का इलाज, बिना चीरे कान के पर्दे का इलाज। दोस्तों, सुनने में बहुत अच्छा लगता है, हर आदमी ब्यूटी कॉन्शियस है, कोई भी आदमी हमारे बॉडी पे किसी भी पार्ट पे नहीं चाहता कि जो है उसकी सर्जरी की जाए और उस सर्जरी के अंदर उसको निशान देखा जाए, पर्टिकुलरली वो पार्ट जो हमें विजिबल है। ऐसे ही कान के अंदर भी हमारे बहुत बार पर्दे में प्रॉब्लम होती है, डॉक्टर ने सुझाव दिया है इसका ऑपरेशन होगा, बट हम चाहते नहीं कि हमारे कोई निशान आए, कोई स्कार आए या कोई जो है हमें बाहर से विजिबल हो। सो दोस्तों, विज्ञान के आविष्कार के कारण बहुत सारी चीज़ें ये अब संभव हैं। कान के अंदर अगर हमारे कान के पर्दे में जो होल है और उसका ऑपरेशन करना है तो यूजुअली क्या है, जो कन्वेंशनल टेक्निक है जो सालों से यूज़ में लेती हैं, जिसमें पीछे कान के चीरा लगता है एंड उस कान के अंदर पर्दे में जो प्रॉब्लम है उसको ठीक किया जाता है। लेकिन अमूमन रूटीन आदमी के लिए उसके लिए प्रॉब्लम इतनी नहीं होती, बट जो डिफेंस में जाना चाहते हैं, जो आर्मी में जाना चाहते हैं, बीएसएफ में जाना चाहते हैं, तो उनको क्या है वहाँ प्रॉब्लम जो है क्रिएट होती है, वो वहाँ उसका रेफर बना देते हैं। सो दोस्तों, एक टेक्निक है ट्रांस कैनाल और एंडोस्कोपिक सर्जरी, जिसमें कान के पीछे कहीं पे भी चीरा नहीं लगता, कहीं पे भी यहाँ पीछे चीरा नहीं लगता और आगे की तरफ से जो है पूरा एंडोस्कोप की एंडोरल टेक्निक के माध्यम से ईयर को अंदर से एक्सपोज करके ग्राफ्ट हार्वेस्ट करके उसको लगा दिया जाता है। और इसमें क्या है कि जो है वो पेशेंट को कहीं पे निशान नहीं होता और जिसके कारण, जिसकी वजह से वो सर्जरी नहीं करा रहा था, जिससे उसको डर लग रहा था, तो वो उसका जो है वो हंड्रेड परसेंट जो है ट्रीटमेंट जो है पॉसिबल है, जिसमें सर्जरी के बाद में पेशेंट को निशान नहीं होता और उसको जो हो आर्मी या एयरफोर्स में जहाँ पे भी जाता तो उसको रिक्रूट में भी प्रॉब्लम नहीं आती। यस, बट दोस्तों ये जो प्रोसीजर है इसमें आपको अच्छे से दिमाग में हमें देखना है कि इसकी हमारी एक लिमिटेशंस होती हैं। जैसे कई बार पेशेंट का जो है कान के अंदर हड्डी का गलना है या इतनी एक्सटेंसिव बीमारी है जहां हमारा प्राइमरी उद्देश्य सर्जरी का है पेशेंट की डिजीज इरेडिकेट करना है, उसकी बीमारी निकालना है, ना कि उसकी सुंदरता है या जैसे उसको जो है वो हियरिंग इम्प्रूवमेंट देना है। क्योंकि कान के ऊपर जो है हमारा दिमाग होता है। बहुत बार कई सालों जिस पेशेंट की बीमारी कान में मवाद आ रही है, पस आ रहा है, उसके कारण हमारी हड्डी में इन्फेक्शन हो जाता है और हड्डी गल जाती है। तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि हमारा दूरबीन से कान का ऑपरेशन हो जिसमें हमारे निशान नहीं आए, तो दोस्तों ऐसे में जो है वो सर्जन का अगर ओपिनियन ये है कि आपको पोस्टरल रूट से ही कराना चाहिए क्योंकि आपकी डिजीज़ बहुत एक्सटेंसिव है।
क्योंकि रेदर देन सुंदरता हमें हमारी डिजीज़ निकलना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिससे आगे की लाइफ में कान में आगे प्रॉब्लम नहीं आए। यस, बट अगर आपकी लिमिटेड डिजीज़ है, खाली कान के पर्दे में होल है, तो 100% जो है दूरबीन की सहायता से उसको ग्राफ्ट लगा सकते हो, जिससे आपका उद्देश्य है वो भी सफल हो जाए और हमें जो है हमारे कान भी जो है वो डिजीज़ मुक्त हो सकता है। सो दोस्तों, आपने ये जाना कि ये जो Scarless Ear Surgery है, बिना चीरे बिना जो निशान के दूरबीन से जो कान की जो सर्जरी है, उसकी अपनी लिमिटेशंस हैं। पहली बात, लिमिटेड हमारी डिजीज़ होनी चाहिए, सर्जन आपको अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए जिसने हज़ारों सर्जरी कर दिया, क्योंकि अमूमन जो है बहुत बार क्या है नए सर्जन को उस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं होता है, इसलिए हमें क्या है क्रॉस कंसल्टेशन करके अदर इक्विवेलेंट सर्जन से या उसके सर्जन का एक्रीडेशन देख के ये पता लगा लेना चाहिए कि हाँ ये फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है कि नहीं है। अगर अवेलेबल है एंड डेफिनेटली सर्जन कॉन्फिडेंशियल है तो हम वहाँ पे करा सकते हैं। बट ये सारी चीज़ें हम कई बार क्या है सर्जन से डिस्कस नहीं करेंगे। सर्जन ने आपको कन्वेंशनल टेक्निक से सर्जरी बताई, सर्जरी कर दी और सर्जरी होने के बाद में आपने बताया कि मेरे को तो दूरबीन से कराना था, तो उसमें सर्जन का भी दोष नहीं होता, आपको पहले उससे डिस्कस करना चाहिए। So I think this information regarding the scarless ear surgery, बिना चीरे के दूरबीन से कान के पर्दे के ऑपरेशन की surgery regarding information is very useful for you. दोस्तों, ये जो इन्फॉर्मेशन है you can share to your family, friends and colleagues, जिससे उनको, उनकी जो है आर्मी रिक्रूटमेंट में है या आगे जो है वो ये ऑपरेशन कराना चाहते हैं, उनको ये प्रॉब्लम नहीं आए। एंड रिगार्डिंग जो Scarless Ear Surgery, trans canal और endoscopic ear surgery के कोई आपका क्वेश्चन और क्वेरी है, डेफिनेटली आप मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, आपका रिप्लाई हम देंगे। Thank you.